हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvrstudy में। दोस्तों, हर दिन हमारी कोशिश होती है कि आपको बेहतर से बेहतर सुविधा मिल सके और इसी कोशिश में आज हम फिर से आए हैं जीरो लेवल मैथ का आठवां पार्ट लेकर के। जीरो लेवल मैथ यानी कि जिन्होंने मैथ से उम्मीदें छोड़ दिया है, उनको मैथ नहीं आती है, उनको भी आज से हम मैथ सिखाएंगे। ठीक है, चलिए देखिए, अभी तक जो सात पार्ट आपने पढ़ा था उसमें एलसीएम, एचसीएफ, वर्गमूल, घनमूल, जोड़ घटाना, गुणा भाग, गुणनखंड यानी फैक्टर, ये सब हमने सीख लिया। लेकिन अब हम थोड़ा दूसरे फैमिली में चल रहे हैं। ठीक है, वो क्या है, वैसे पहले ही इसको पढ़ाना था, अंक। गणित की शुरुआत अंक से होती है। दैनिक जीवन में हम ज़िंदगी व्यतीत करते हैं, बाजार जाते हैं, घर पे रहते हैं, कुछ भी करते हैं, काउंटिंग जरूर करते हैं। हमारे पास में पेन है, कितनी है, वन है, एक और आ गई तो कितनी हो गई, दो हो गई। इन्हें क्या बोलते हैं, गिनने की प्रणाली बोलते हैं ना। एक पेंसिल भी आ गई मान लो तो कितना हो गया, तीन हो गए कुल मिला के ना। तो कुल मिला के आप इसे कैसे ये कहोगे, परिभाषा की अगर बात करें तो कोई विशेष परिभाषा नहीं होती है, मैंने खुद से बनाया हुआ है कि संख्याओं को व्यक्त करने की लेखन प्रणाली को अंक कहा जाता है। अंक को इंग्लिश में डिजिट बोलते हैं। आपने सुना होगा कि एट डिजिट का नंबर है, नाइन डिजिट का नंबर है, वगैरह वगैरह, है ना। तो ये होता है आ, अंक। उसके बाद बात करें संख्या यानी कि नंबर्स की, तो देखो संख्या क्या होता है, दो या दो से अधिक अंकों के समूह को संख्या कहा जाता है। मतलब जैसे हमने आ, कहीं पर मान लो नाइन लिखा तो क्या है, ये एक अंक है। लेकिन अगर इसके बगल में हमने वन भी लिख दिया तो क्या हो गया, ये नाइन्टी वन हो गया, ये एक संख्या हो गई। मतलब जब तक दो अंक इकट्ठा नहीं लिखे जाएंगे तब तक वो संख्या नहीं कहलाएगी, तब तक वो अंक ही कहलाएगी। वैसे हम लोग सामान्य बोलचाल की भाषा में तीन को भी संख्या बोलते हैं, चार को भी संख्या बोलते हैं, पाँच को भी संख्या बोलते हैं, वो अलग बात है। लेकिन अगर देखा जाए तो सिंगल कोई भी अगर अंक है तो वो अंक ही कहलाता है, वो संख्या नहीं होती है। संख्या तब होता है जब वो डबल हो जाए या ट्रिपल हो जाए, तब वो संख्या कहलाता है। बात समझ गए ना, ये basic कॉन्सेप्ट है भैया जीरो लेवल वाली मैथ, इसलिए सभी पार्ट को देखना। और हाँ, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो ये गलती बिल्कुल मत करना, जल्दी से तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करें और बने रहें हमारे साथ। साथियों, pvrstudy की क्लासें फेसबुक पर भी लाइव होती हैं, इसलिए आज ही हमें फेसबुक पर ज़रूर फॉलो कर लेना सर्च करके, ठीक ना। अगर आप फेसबुक पर ही देख रहे हो तो पेज को लाइक ज़रूर करो। चलिए आगे बात करते हैं संख्याओं के प्रकार में। देखो, संख्या तो मुख्य रूप से दो प्रकार की होती है, एक रियल नंबर होती है, एक इमेजिनरी नंबर होती है। वास्तविक संख्या होती है, एक होती है काल्पनिक संख्या। तो देखो, वास्तविक संख्या के परिवार होता है, काल्पनिक संख्या बेचारी अकेली होती है, उसके कोई विशेष परिवार नहीं होता है, उसके बारे में हम यहाँ पर आपको नहीं बता रहे हैं। वास्तविक संख्या की फैमिली के कुछ मेंबर को हमने यहाँ पे दिखाया है, इन्हें ध्यान से देखो, इनसे हम आपका परिचय करवाएंगे, इनके स्वभाव क्या है, इनकी परिभाषा क्या है, इनको पहचानोगे कैसे, ये सब हम आपको दिखाएंगे। बस आप हमारे साथ पूरा समय बने रहना। चलो, सबसे पहला नंबर आता है नेचुरल नंबर।
What is natural number? Natural आपके दिमाग में जाते ही आपको प्राकृतिक चीज़ें याद आई होंगी, नदियाँ, तालाब, पहाड़, पर्वत, है ना? बिल्कुल सही समझ में आ रहा है आपको। नेचुरल नंबर मीन्स ये होता है वो संख्याएं जिन्हें हम खुद से नहीं बनाते, मतलब प्राकृतिक होती हैं, नेचुरली होती हैं। वो कैसे, इसकी परिभाषा या फिर इसका एग्जाम्पल कैसे समझोगे? देखो, प्राकृतिक संख्याएं वह संख्याएं होती हैं जिन्हें हम फील कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं या गिन सकते हैं, वो प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं। जरा सोचो, जैसे मैंने कहा कि हमारे पास वाई मैंगो है, अब क्या आपके दिमाग में आ रहा कि वाई मैंगो कितना होगा, इतना होगा कि इतना होगा कि एक आ, मतलब बोरी होगा कि दस किलो होगा? वाई मैंगो का मतलब क्या, कुछ समझ में आया नहीं ना? लेकिन अगर मैंने कहा मेरे पास वन मैंगो है तो आपके दिमाग में आ जाएगा, आप कल्पना कर सकते हो, आप सोच सकते हो कि वन मैंगो मतलब भाई इतना बड़ा होगा, इतना बड़ा होगा, जैसे भी होगा, मतलब बहुत ज़्यादा सौ दो सौ ग्राम का होगा, नहीं ढाई सौ ग्राम का होगा, बस ये तो नहीं पाँच किलो का एक आम होगा, पाँच किलो का आम तो आता नहीं भारत में शायद, है ना? तो कहने का मतलब ये कि वन मैंने बोला तो आपने कल्पना कर लिया, आपने सोच लिया, महसूस कर लिया कि वन कैसे होता है। मैंने कहा वन पेन है तो ये वन पेन हमारे पास है, लेकिन मैं ना दिखाऊं, अगर मैं बोलूं कि वन पेन है तब भी आप फील कर सकते हो कि वन पेन होगी तो भाई एक हाथ में पकड़ सकते हैं। लेकिन अगर मैंने कहा मेरे पास टू पेन है तब भी आप फील कर सकते हो कि टू पेन होगी तो दोनों अलग अलग होगी। लेकिन अगर मैंने कहा हमारे पास सी पेन है तो क्या आप फील कर सकते हो कि सी पेन क्या है? सी पेन तो कुछ होता ही नहीं ना, आपको समझ में आएगा सी पेन कितनी है, दो है, दस है। हाँ, अगर मैंने कहा कि हमारे पास माइनस तीन पेन है तो माइनस में कोई पेन होती है? नहीं समझ पाओगे ना, यानी आप इसको फील नहीं कर सकते हो माइनस तीन पेन। अगर मैंने कहा हमारे पास दस पेन है तो आप समझ जाओगे दस पेन होगी तो भैया ऐसे ऐसे अलग अलग दस पेनें होंगी ना। मेरे पास यहाँ तो अभी दस पेन फिलहाल नहीं दिखा सकते हैं, लेकिन आपको समझा सकते हैं ना। अगर मैं बोलूं कि हमारे पास सात पेन है तो आप सेवन पेन गेस कर सकते हो कैसे होगी। भैया देखो ये सेवन पेन है ना, अब आपको सेवन पेन दिख रही ना, मतलब आप समझ गए होंगे। अगर सेवन पेन आपने कहा तो आप गेस कर सकते हो कि भैया इतनी होगी कम से कम सेवन पेन ना, तो यानी आप इसको फील कर सकते हो सेवन पेन है ना। कौन कौन सी थी जिससे हम लिख रहे थे, ये सेवन पेन आपने गेस किया। लेकिन अगर मैं आपको बोलूँ कि हमारे पास माइनस सेवन पेन है तो आप गेस नहीं कर सकते हो। कुल मिला के आप मतलब समझ गए होंगे कि प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं ना। चलिए इनके एग्जाम्पल हैं, जैसे वन से ही शुरू होती हैं, एक से लेकर के अनंत तक की संख्याओं को प्राकृतिक संख्याएं कहा जाता है। अनंत तक जाएंगी, इनफाइनाइट तक। कोई सौ तक बोलता है, कोई दस लाख, कोई बीस लाख, लेकिन उससे बड़ी भी तो हो सकती है ना। आप गेस कर सकते हो कि हमारे मकान की बनवाने में पच्चीस करोड़ रुपए लगा, तो पच्चीस करोड़ रुपए तो आप समझ जाएंगे ना कि मतलब पच्चीस करोड़ मतलब बहुत ज़्यादा होगा, यानी आप फील कर सकते हो कुछ ना कुछ, है ना।
हाँ, आगे आता है बात होल नंबर। होल नंबर जैसे कि इस नाम से कुछ स्पष्ट हो रहा है, इसका मतलब होता है पूर्ण संख्या। पूर्ण संख्या मतलब एक लाइन में समझ लो, प्राकृतिक संख्याओं के परिवार में जीरो को शामिल कर लेने पर जो संख्याएं बनती हैं वो भैया पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं। मतलब जीरो के बिना संख्याएं पूर्ण नहीं हैं, अधूरी हैं। ये बात समझ रहे हो ना, मतलब शून्य के बिना ये अधूरी हैं। बात समझ रहे हो ना, अधूरे अधूरे से लगते हैं हम। सॉन्ग सुना है आपने, मतलब बिना शादी के अधूरे रहते हैं लोग, शादी होती तो पूरे हो जाते हैं मिलके, है ना। इसको सुने हो कि नहीं एक कोई मूवी में? देखो, कहने का मतलब ये कि शून्य के बिना संख्या प्रणाली जो है, मैथ का सिस्टम अधूरा है। बिना शून्य के कुछ नहीं हो सकता है। शून्य के बिना आप मैथ नहीं पढ़ सकते हो। कैसे? और सबसे गर्व की बात है कि शून्य की खोज भी भारत में हुई थी, है ना। जैसे अगर हमें लिखना है 110 तो हम 11 तो लिख लेंगे, लेकिन इसके आगे हम नहीं जा पाएंगे। बात समझ रहे हो ना, बिना शून्य लगाए। तो कहने का मतलब पूर्ण संख्या नहीं बन रही है। अगर 9 तक आप काउंट कर सकते हो, लेकिन 10 में जाओगे तो शून्य की ज़रूरत पड़ेगी जहां आप 10 से ऊपर गए। तो कुल मिला के ये समझ लो कि जीरो को जब प्राकृतिक संख्या के परिवार में शामिल करते हैं तो संख्याएं पूर्ण संख्याएं हो जाती हैं, मतलब वो पूरी हो जाती हैं। उसके बाद आगे बढ़ें अगर तो एक आता है, वो है पूर्णांक। पूर्णांक मीन्स होता है इंग्लिश में इंटीजर बोलते हैं। अगर कहीं स्पेलिंग मिस्टेक होगी तो बता देना, वैसे हमारी भरपूर कोशिश होती है कि भैया मिस्टेक ना हो, ठीक ना। बाकी हिंदी तो सब सही है। इंटीजर मतलब होता है पूर्णांक। अब पूर्णांक आपने सुना होगा, धन पूर्णांक, ऋण पूर्णांक वगैरह वगैरह, ये सब बातें आपके कानों में कभी ना कभी गुजरी होंगी। तो देखो यार, पूर्णांक क्या होता है। बचपन में आपने संख्या रेखा देखा होगा, संख्या रेखा देखा होगा। मैं यहीं छोटा सा दिखाई दे रहा हूँ, ये लो आ, साइड में भाई ज़्यादा ना भागे, ये लो मैंने ऐसे खींच दिया। ये क्या है, संख्या रेखा। इस पर बीच में जीरो होता है, इस दाहिनी साइड चलने पर 1 2 3 4 5 प्लस में होता है, इधर माइनस में होता है। आ, मतलब समझते जाना बस, ठीक है। अब देखो, संख्या रेखा पर दोनों तरफ संख्याएं हैं, दाहिनी तरफ भी बाईं तरफ भी। तो शून्य के दाईं तरफ स्थित सभी संख्याएं क्या हैं, ये धन पूर्णांक हैं, चूंकि ये सभी पॉजिटिव हैं, निगेटिव एक भी नहीं है, मतलब सभी क्या हैं, पॉजिटिव हैं, धन पूर्णांक हैं। और शून्य के बाईं ओर यानी कि दूसरे साइड में स्थित सभी संख्याएं जो हैं वो क्या हैं, ऋण पूर्णांक हैं। बात समझ गए। अब पूर्णांक की बात आती है, देखो धन पूर्णांक या ऋण पूर्णांक दोनों में पूर्णांक वर्ड आ रहा है भैया, ये भी अनंत तक जाएगी, इसकी कोई लिमिट नहीं, इधर भी अनंत तक जाएगी, कोई लिमिट नहीं है। तो आप ये कह सकते हो कि माइनस अनंत से लेकर के और प्लस अनंत तक की संख्याएं क्या कहलाती हैं, पूर्णांक कहलाती हैं। देखो कॉन्सेप्ट को समझोगे तो बहुत बेहतर होगा। अभी इन पर आधारित क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, आप आगे अपनी लाइफ में कहीं भी चलोगे तो, इसलिए कॉन्सेप्ट आना चाहिए।
और ये क्लास तो बहुत बड़ी होगी नहीं, बाकी बची हुई चीज़ों को हम आपको डिस्क्राइब करके दिखाएंगे, लेकिन आप ज्वाइन करिएगा प्रीमियम क्लास, ठीक है। बाकी तो आप यूट्यूब पे बहुत कुछ आप देख ही रहे हो, इसकी प्रक्रिया बाद में बता दूंगा। चलिए अगला आता है सम संख्या, इवन नंबर इंग्लिश में इसको कहा जाता है। इवन नंबर की पहचान लोग बहुत तरह से बताते हैं अलग अलग, लेकिन हम अपनी तरह से बताते हैं। लोग ये बताते हैं कि भैया जो संख्याएं दो से पूरा पूरा कट जाए वो सम संख्या कहलाती है, लेकिन उसके लिए कौन लफड़ा करे। देखो जैसे अगर मैंने एक संख्या कहा चार, तो आपने कहा कि भैया इसको दो से भाग करोगे तो दो दूना चार, ये पूरा पूरा कट जा रहा है, जीरो से शेषफल आ रहा, मतलब ये सम संख्या है। चार के बारे में तो आपने बड़ा प्यार से बता दिया। मैंने कहा बारह, आप कहोगे भैया दो का भाग करने पे दो छंग बारह कट जाता है, इसका मतलब बारह भी सम संख्या है। लेकिन मुसीबत में आप तब फंस जाओगे जब मैंने कहा कि चलो मुझे ये बता दो ये कितना पढ़ा जाएगा, इकतालीस लाख पचपन हज़ार आठ सौ बत्तीस। अब आपके दिमाग में आएगा कि इसको भी दो से भाग कर लो, तो इसको भाग करोगे जब तक ऐसे क्या करोगे, ये दो दूना चार ऐसे ऐसे करोगे, काफ़ी लंबा खिंच जाएगा ये, बताओ लंबा हो जाएगा ना। तो ये मेथड आपका महंगा पड़ेगा कि वो संख्याएं जो दो से कट जाती हैं सम संख्याएं कहलाती हैं, क्योंकि कितने भी डिजिट की अगर संख्या आपको मिल गई बड़ी से बड़ी तो आप समझ नहीं पाओगे, आपको थोड़ा सा मुसीबत आएगी समझने में। बात समझ गए ना। तो कुल मिला के आप इसे आसान भाषा में ये समझ लो कि वो संख्याएं जिनका लास्ट डिजिट, अंतिम डिजिट क्या हो, जीरो हो, दो हो, चार, छः, आठ, ठीक, उन संख्याओं का सिर्फ आपको लास्ट डिजिट देखना है बस। अगर इसमें से है तो वो सम संख्या कहलाएगी, अन्यथा सम संख्या नहीं कहलाएगी, विषम संख्या कहलाएगी। बात समझ गए ना। मतलब देखो जैसे अगर मैंने लिख दिया ये देखो इकतालीस लाख पचपन हज़ार आठ सौ बत्तीस ना, ये सम है कि विषम देख के बता दो फटाफट। लास्ट का डिजिट दो है ना, इसका मतलब सम है, बस केवल लास्ट का डिजिट देखना है। अगर दी गई संख्या का लास्ट डिजिट one three five seven है या नाइन है तो वो संख्या विषम संख्या कहलाएगी। कुल मिला के संख्या पद्धति में दस अंक होते हैं, एक तीन पाँच सात नौ पाँच अंक ये हो गए और जीरो दो चार छः आठ ये पाँच अंक हो गए। कुल मिला के यही दस अंक पूरा संख्या का खेल खिलाते हैं आपको। अगर ये पाँच अंक ऊपर के लास्ट में कहीं मिलते हैं, मतलब इनमें से कोई भी एक, तो संख्या सम होगी। अगर ये मिलते हैं तो संख्या विषम होगी। सम और विषम के अलावा बाकी और कुछ संख्या में होता नहीं है, ठीक है। वो भाज्य अभाज्य होता है वो अलग बात है, उसका अलग नियम है अपना। तो इस क्लास में फ़िलहाल इतना ही। चलते चलते आपको एक बड़ी महत्वपूर्ण सूचना देने वाले हैं। तो साथियों आपको डेली एक क्लास तो PVRstudy प्रयागराज चैनल पे मिलती रहेगी इस तरह से, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप तीस दिन में आ, मतलब तीस दिन से लेकर नब्बे दिन के अंदर आप पूरा कंप्लीट basic मैथ सीख जाएं और आप कंपटीशन की तैयारी में लग जाएं, तो आप हमारी प्रीमियम क्लास ज्वाइन कर लीजिए। इसके लिए ऊपर दिए गए इन दोनों व्हाट्सअप नंबर पर आप ज्वाइन प्रीमियम लिख करके मैसेज भेजेंगे। इसके लिए आपको क्लास एट तक का कंप्लीट एनसीईआरटी मैथ मात्र फाइव फोर्टी नाइन रुपये में मिलेगा और आप नब्बे दिन के अंदर कंप्लीट मैथ सीख जाएंगे, ये गारंटी होगी। इसमें आप टेंथ या ट्वेल्थ तक का मैथ ले सकते हैं। अलग अलग टर्म एंड कंडीशन के लिए आप कॉल करके, फ़ोन करके इंक्वायरी कर लीजिए। और हाँ, अगर आप चाहते हैं कि कुछ भी नहीं देना है तो भैया जीरो लेवल से लेके टॉप लेवल तक आप हमारे साथ यूट्यूब पर पढ़ते रहें, एक भी पैसा नहीं देना आपको। सिर्फ चैनल सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन ऑन रखिए, दोस्तों में खूब शेयर करिए, लाइक करिए, बस आप यूट्यूब पर देखते रहिए। बात समझ गए ना? तो चलते हैं फिर, आज के लिए इतना ही। जय हिंद। चलते चलते एक निवेदन होगा यार, शेयर जरूर करना और लाइक नहीं किया हो तो तुरंत कर देना, और अगर पढ़ना चाहते हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना।